दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि Money View कंपनी एक आरबीआई रजिस्टर्ड कंपनी है और आप सभी को यहाँ पर सबसे कम ब्याज पर लोन मिल जाता है और यहाँ पर टेन्योर भी आपको तीन मंथ से लगा करके चौबीस मंथ तक का मिल जाता है, ठीक है। तो दोस्तों, काफ़ी यूजर्स है मेरे, काफ़ी ऐसे यूजर्स हैं जो क्वेश्चन करते हैं कि सर जैसे हम Money View ऐप के अंदर लोन लेते हैं, ठीक है, तो वहाँ पर auto debit चालू करते हैं। जैसा कि आप मेरे बार देख रहे हो कि चार दिन बाद मेरी ईएमआई है, ठीक है, तो चार दिन बाद क्या होगा कि मेरे बैंक से ऑटोमेटिकली पैसा काट लिए जाएंगे। लेकिन दोस्तों मैंने पैसा पहले से पे कर दिया है, मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देखो एडवांस में पे कर दिया, तो कुछ नहीं होगा, पाँच तारीख को ये वाली ईएमआई जो है वो रिफ्लेक्स यहाँ पर कर दी जाएगी, ठीक है। तो काफ़ी बंदों का एक कमेंट आ रहा था कि सर अगर हम इसमें auto debit इनेबल कर देते हैं, जैसा कि मेरा इनेबल है, तो ये हम डिसेबल कैसे करेंगे, ये क्वेश्चन हो गया एक। दूसरा क्वेश्चन ये है कि मान लो अगर आपने यहाँ पर auto debit चालू कर दिया, ठीक है, तो कहीं ऐसा तो नहीं कि Money View company loan repayment करने के बाद भी हमारे बैंक से पैसे पैसे काटते रहें, ये भी क्वेश्चन है, <clears throat> ठीक है। अब तीसरा मैं मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन ये भी है कि auto debit net banking से चालू करना सही है या फिर डेबिट कार्ड से चालू करना सही है। तो दोस्तों इस वीडियो में आपको तीन जानकारी बताऊंगा स्टेप बाय स्टेप, आपको वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक वॉच करना है। <clears throat> तो देखो भाई, सबसे पहले हम आपको बता दें कि auto debit सबसे अच्छा कौन सा है, किससे हम auto debit चालू करें। तो देखो भाई, मैं आपको क्लियर तरीके से बता दूं कि auto debit आपको चालू करना है डेबिट कार्ड से, ठीक है। आप डेबिट कार्ड से क्यों करना चाहिए ये भी मैं आपको बताऊंगा वीडियो के बाद में, आप वीडियो के बाद में आप सब जानेंगे, बस वीडियो को पूरा देखना है। तो पहली बात मैं आपको बता दूं कि जब भी आप किसी भी ऐप से auto debit चालू करें तो वो डेबिट कार्ड से ही करें, ना कि नेट बैंकिंग से, ठीक है। अब दूसरा जो मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन ये था कि अगर हमने लोन रीपेमेंट कर दिया, ठीक है, और उसके बाद भी Money View हमारे बैंक से कहीं पैसे तो नहीं काटेगी, ठीक है। तो मैं आपको एक बात क्लियर कर दूं दोस्तों कि जब भी हम auto debit इनेबल करते हैं ना, तो वहाँ पर जब हम सिग्नेचर करते हैं तो ये जो लोन आईडी है, ये वाली, <clears throat> ये लोन आईडी बैंक को दी जाती है, Money View कंपनी बैंक को देगी कि इस लोन आईडी पे हमने दस हज़ार लोन दिया है, तो जब तक हम दस हज़ार लोन नहीं काट लेंगे आप auto debit हमारा चालू करके रखिएगा, ठीक है। और जितनी भी ईएमआई होगी वो उनको बता दी जाती है। तो होता क्या है कि ये एक तारीख को या पाँच तारीख को, जैसे कि मान लो मैं अपने केस में बता दूं कि यहाँ पर पाँच तारीख को मेरी पाँच तारीख की ईएमआई डेबिट होगी, तो ये लोग एक तारीख को बैंक को चेक भेज देते हैं, ठीक है। उस चेक को देखने के बाद बैंक पाँच तारीख तक चेक को पास कर देती है और अठारह सौ छियालीस रुपये हमारे बैंक से काट करके इस कंपनी को दे देती है, ठीक है।
ठीक है फ्रेंड। और जैसे ही आपका लोन पूरा चुक जाता है तो ये लोन क्लोज हो जाता है। उसके बाद में इसका चेक पास नहीं किया जाता। जैसा कि मैंने एक और लोन लिया था इसी कंपनी से, मैं आपको वो भी दिखाता हूँ। मैंने लिया था पाँच हज़ार रुपये का, ठीक है। तो वो मेरा लोन क्लोज हो गया, शायद वो मुझे देखने को नहीं मिलेगा इसके अंदर। तो पाँच हज़ार रुपये का लोन लिया तो वो मैंने क्लोज कर दिया। कंप्लीट लोन पर क्लिक करेंगे, देखो ये पाँच हज़ार लोन जो है वो मैंने क्लोज कर दिया। अब क्या होगा दोस्तों कि इसका ईएमआई नहीं कटेगा क्योंकि ये कंप्लीट हो गया और बैंक की तरफ से पूरा पूरा पैसा पे कर दिया गया है, ठीक है। अच्छा, अभी जो एक्टिवेट लोन है वो है दस हज़ार रुपये की, तो जब तक ये लोन क्लोज नहीं होगी हमारे बैंक से डेबिट की जाएंगे पैसे, ठीक है। तो आप इससे घबराएं नहीं, auto debit safe and secure रहता है, आपका एक भी पैसा गलत नहीं कटेगा। जैसे ही लोन आपका क्लोज होगा आपका auto debit भी क्लोज हो जाएगा। अब बात करते हैं तीसरे क्वेश्चन की, जो कहते हैं कि auto debit चालू करने के बाद अगर हम auto debit अपनी तरफ से डिसेबल कर दें तो कर सकते हैं कि नहीं कर सकते, ठीक है। तो जी हाँ, बिल्कुल कर सकते हैं, ठीक है, बिल्कुल कर सकते हैं। लेकिन इसमें आपका ही जो है नुकसान होगा। आपका क्या नुकसान होगा? नुकसान ये होगा कि आप ईएमआई नहीं अगर पे करोगे तो ब्याज लगेगा, इंटरेस्ट लगेगा।